स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल कंफ्यूजन 9.2.11 में। दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 2022-24 के सेशन के लिए बीएड में एडमिशन प्रक्रिया चल रही है और इसमें क्या हो रहा है कि बहुत सारा जो फ्रॉड है वो निकल करके सामने आ रहा है, जिससे जो जेन्युइन छात्र हैं वो परेशान हैं और प्राइवेट वाले और गवर्नमेंट वाले दोनों छात्रों को दोनों हाथ से लूटा जा रहा है और इसकी सुनवाई कहीं नहीं हो रही है, क्योंकि इसमें जो सभी लोग हैं वो सभी मिले जुले हैं, सभी लोग मिलकर के फ्रॉड कर रहे हैं। और ये हम बताएंगे प्रूफ के साथ कि कैसे फ्रॉड हो रहा है। अगर आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं तो सच कमेंट करके ज़रूर बताइए कि जो मैं बता रहा हूँ क्या वो हो नहीं रहा है आपके साथ। अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है तो समझ जाइए कि वहाँ पे भी फ्रॉड हो रहा है। और ये फ्रॉड जो है जो कुछ पकड़ में आ रहे हैं वो साफ-साफ फ्रॉड पकड़ में आ रहे हैं और कैसे आप इसका सामना करेंगे वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि क्या आपको करना पड़ेगा तभी आप इस फ्रॉड से बच सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि हर कॉलेज में क्या हो रहा है कि अब धीरे-धीरे करके सभी कॉलेजों ने दाखिला पे क्या कर रहा है कि बीएड कॉलेज में जो दाखिला है उस पर रोक लगा दे रहा है, क्योंकि बहुत सारा फ्रॉड पकड़ में आ रहा है। LMNU के द्वारा जो फ्रॉड किया जा रहा है और ये जो फ्रॉड हो रहा है कॉलेज वाले भी कर रहे हैं, LMNU से भी किया जा रहा है और सभी तरफ से यहाँ पे फ्रॉड हो रहा है छात्रों के साथ। ठीक है, और हर तरफ से उन्हें लूटा जा रहा है। तो ये भी कैसे होगा वो भी हम इसी वीडियो में देखेंगे। अभी कुछ देर पहले तुर्की ने सीईटी तुर्की ने दाखिले पे रोक लगा दी थी। अब जो है पटना वीमेंस कॉलेज भी बीएड में दाखिले पर रोक लगा दी है। और ये देखिए, ये ऐसा नहीं है कि ये हर कॉलेज में है, लेकिन कुछ कॉलेज रोक लगा पा रहे हैं, कुछ लोग रोक नहीं लगा पा रहे हैं, तो ये भी देखना पड़ेगा। और यहाँ पे बहुत सारा जो फ्रॉड है वो हम आपको दिखाने जा रहे हैं। तो एक एक करके सबसे पहले आइए जो आ, जो मामला आया था वोमेन्स ट्रेनिंग कॉलेज में, ठीक है, पटना में। उसके बाद से फिर ये धीरे धीरे करके सभी कॉलेजों ने इसे आ, आ, पकड़ में आ रहा है। तो पता चल रहा है कि हर कॉलेज में, कुछ कुछ कॉलेज में इस तरह का फ्रॉड हुआ जा रहा है। ठीक है, और ये फ्रॉड कहाँ से किया जा रहा है वो भी देखेंगे। देखिए, बीएड कॉलेज में आरक्षण रोस्टर में गड़बड़ी मिली। ठीक है, तो ये गड़बड़ी किया गया है, जैसे मान लीजिए कि हम जनरल से एग्ज़ाम दिए हैं, ठीक है, तो हमें ईबीसी कोटा से जाकर के एडमिशन लेने के लिए भेज दिया जा रहा है। मेरा मतलब जो रिजल्ट आया एडमिशन स्लिप, उसमें मेरा ईबीसी कर दिया गया। इससे क्या हो जा रहा है, जो ईबीसी के ओरिजिनल कोटा के अभ्यर्थी हैं वो रैंक में छट जा रहे हैं और उनका जो है, जो कॉलेज उनको पहला प्रेफरेंस मिलना चाहिए वो उनको दूसरा प्रेफरेंस मिल जा रहा है, तीसरा प्रेफरेंस दे दिया जा रहा है। और मान लीजिए कि जो ओबीसी के हैं उनको ईबीसी में भेज दे रहा है, जो ईडब्ल्यूएस के हैं उनको ओबीसी में भेज करके ओबीसी वाले का हक मार लिया जा रहा है। तो इस तरह से करके सभी का क्या है कि जेन्युइन जो है उन लोगों को सबको रैंक को बढ़िया रैंक आने के बावजूद उन लोगों को जो कॉलेज मिलना चाहिए था वो कॉलेज न दे करके दूसरे कैंडिडेट को दे दिया जा रहा है जो उनसे उनसे ज़्यादा रैंक था और दूसरे कैटेगरी से भी आ रहे थे। तो ये सब बहुत सारा फ्रॉड किया जा रहा है। देखिए पहले एक एक करके और सारे कॉलेज में हम बताएंगे कि किस किस कॉलेज में एडमिशन रोक दिया गया है और कहाँ क्या चल रहा है और कहाँ जो है पैसे की लूट मची हुई है, खुल कर एकदम लूटा जा रहा है। सरकारी कॉलेज में और प्राइवेट कॉलेज में किस किस कॉलेज में लूटा जा रहा है वो भी हम आपको दिखा देंगे।
तो सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए कि राज्य के कई बीएड कॉलेजों ने आरक्षण रोस्टर में गड़बड़ी मिलने के बाद नामांकन की प्रक्रिया पर रोक लगा दी है। इस बाबत अध्यापक शिक्षा महाविद्यालय तुर्की के प्राचार्य ने नोडल पदाधिकारी को पत्र लिखकर कहा है कि बिहार के सरकार के निर्देश के मुताबिक शत प्रतिशत आरक्षण रोस्टर के तहत नामांकन होना है। जब तक सभी छात्रों के आरक्षण रोस्टर का मिलान नहीं होगा, नामांकन लेना संभव नहीं है। और ये लेटर लिख करके उन्होंने नामांकन लेना बंद कर दिया था तुर्की ने, ठीक है। उसके बाद आइए यहाँ पे क्या है कि जानकारी के अनुसार ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय छात्रों के रोस्टर में गड़बड़ी कर कॉलेजों को अलॉटमेंट लेटर भेज रही है। तो ये एलएमयू यही काम कर रहा है, क्या कर रहा है कि सभी के रोस्टर में क्या कर रहा है, गड़बड़ी कर करके उसका रैंक सुधार करके उनका जो है, जो कॉलेज दूसरे को मिलना चाहिए था उनका हक मार करके दूसरे लोगों को भेज दिया गया होगा। और अक्सर देखे होंगे कि आप लोग का बढ़िया रैंक आने के बावजूद आप लोगों का जो फर्स्ट प्रेफरेंस दिए होंगे नहीं आया होगा, वो दूसरा या तीसरा प्रेफरेंस दे के आप लोग को हटा दिया गया होगा। वहीं पे विश्वविद्यालय की गड़बड़ी पकड़ में आने के बाद अध्यापक शिक्षा महाविद्यालय तुर्की मुजफ्फरपुर ने नामांकन की प्रक्रिया रोक दी। उसके बाद क्या कहा जा रहा है, तो विश्वविद्यालय के नोडल प्रभारी को पत्र लिखकर बताया गया कि अस्मिता कुमारी क्रमांक इतना और मेधा क्रमांक सात सौ उनसठ ई डब्ल्यू एस कोटि की छात्रा है, इनका चयन पिछड़ा वर्ग महिला कोटि का कर दिया गया है, जो कि गलत है। वहीं पटना ट्रेनिंग कॉलेज पीटीसी, इसमें भी क्या है कि प्राचार्य आशुतोष कुमार ने बताया कि विश्वविद्यालय की ओर से पहली बार आरक्षण रोस्टर में एक नया नियम दिया गया है। छात्र पशुपति कुमार की एडमिट कार्ड में बीसी टू है, याद रखिएगा पशुपति कुमार के एडमिट कार्ड में बीसी टू है श्रेणी दिया गया है। वहीं रिजल्ट में इसे एमबीसी कोटे में डाल दिया गया है। एमबीसी कोटा जो है वो बीसी वन की श्रेणी में आता है, जिसमें जिसको कि ईबीसी कैटेगरी कहते हैं। तो आप बताइए यहाँ पे बीसी टू वाले बीसी वन में चले आएंगे तो ईबीसी का जो है, जो कॉलेज उनको पीटीसी मिलना चाहिए था वो पीटीसी न मिल करके उनका दूसरा प्रेफरेंस इनको मिल जाएगा अब, क्योंकि यहाँ जो है बीसी कैटेगरी वाले का इसमें एडमिशन हो जाएगा उनके जगह पे। तो इस तरह से इनका हक मार लिया गया। ईबीसीडब्ल्यू वाले का एक सीट तो यहाँ पे मार लिया गया, ये तो कंफर्म है। तो इस तरह ना जाने कितने सारे जो सीट हैं इस तरह किए गए होंगे यहाँ पे, तो एक का पकड़ के आया होगा। अगर मान लीजिए पाँच छः भी इस तरह से हर कॉलेज में किया गया होगा गवर्नमेंट कॉलेज में, तो देख लीजिए कि क्या असर पड़ेगा छात्रों पे। तो ये जो है एल के द्वारा किया जा रहा है यहाँ पे ये गड़बड़ी, ये तो साफ पता चलेगा कि एल के द्वारा फ्रॉड किया जा रहा है। ये ऐसा नहीं है क्योंकि फॉर्म जब भरे होंगे तो छात्र का एडमिट कार्ड में जब सही है, रिजल्ट में क्या होता है कि बहुत सारे चीज़, बहुत सारा फ्रॉड होता है, वो आप लोग को भी पता होगा कि जब ऑनलाइन में डाटा फीड किया जाता है तो बहुत सारे फ्रॉड किए जा सकते हैं। यहाँ पे आइए, अब काउंसलिंग फीस है जो 22 अगस्त तक ही जमा करना था, जो कि आज समाप्त हो रहा है, और इस केस में बहुत सारा दिक्कत हो रहा है। अब यहाँ पे आइए, कि राज्य के देखिए, अब राज्य के सरकारी स्कूलों का तो हालत एकदम खराब है और हर तरह से कॉलेज जो है सरकारी कॉलेज वो भी चाहता है कि छात्र जब फीस कम है तो उनसे भी कैसे हम पच्चीस तीस हज़ार रुपये ऐठ ले एक साल में, जबकि फ़ीस जो है वो साढ़े बारह हज़ार रुपये आप सभी को पता है, लेकिन कॉलेज लगा हुआ है कि किसी तरह से करके इन लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा पैसा वसूला जाए। तो उसके लिए बहुत सारे जो है इलीगल हथकंडे अपनाए जा रहे हैं, वो भी मैं दिखाऊँगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे राज्य के सरकारी और निजी बीएड कॉलेजों में नामांकन की नई प्रक्रिया की वजह से दाखिले की रफ्तार बहुत धीमी है। अब देखिए, यहाँ पे वीमेंस ट्रेनिंग कॉलेज में अब तक सात से आठ छात्रों का नामांकन हो सका है, जबकि अब तक जो है इसमें कम से कम अस्सी अस्सी पचासी लोग का जो है एडमिशन हो जाना चाहिए, जबकि सात से आठ लोग का ही अभी तक नामांकन हो चुका है। और आज यहाँ पे है बाईस तारीख हो चुका है, यानी चार दिन और बचा हुआ तो सोचिए कि चार दिन में अब कितना यहाँ पे एडमिशन लेगा, वो तो अब वीमेंस ट्रेनिंग कॉलेज जाने और एलएमएनयू जाने। तो ये सब चीज़ है कि क्या है कि बहुत सारा सीट जो है वो फिक्स हो चुका है स्पॉट राउंड के लिए, तो स्पॉट राउंड के लिए वो सीट बचा करके रखेगा। इसके लिए जो है कि मेरिट में जो बच्चे आए हैं उनको हटाना पड़ेगा, यानी कि उनको सिलेक्शन नहीं लेना पड़ेगा और इसी तरह से उनको बहुत सारा पाबंदियां लगा करके उनको हटा दिया जाएगा और फिर स्पॉट राउंड में जा करके जिनका सीट फिक्स होगा, जो फिक्स अपना किए होंगे सेटिंग, उनको जा करके यहाँ पे एडमिशन दे दिया जाएगा। तो यहाँ पे देखिए कि यही स्थिति निजी कॉलेजों की है। जिन कॉलेजों में सौ सीटें हैं वहाँ पंद्रह से बीस ही नामांकन हो सके हैं। हालांकि पहली मेधा सूची के आधार पर छब्बीस अगस्त तक नामांकन होना है और सफल छात्रों को काउंसलिंग फीस बाईस अगस्त तक ही जमा करनी है। तो ये तो हो गया। यहाँ पे आपका देखिए क्या हो गया कि बीएड कॉलेज में यहाँ पे आपका दो कॉलेज मैंने दिखाया, एक पटना ट्रेनिंग कॉलेज और एक डब्ल्यूटीसी कॉलेज। अब आइए दूसरे कॉलेज में। अब दूसरे कॉलेज में जो है यहाँ पे, यहाँ पे पटना वीमेंस कॉलेज में आइए। यहाँ पे भी बीएड में दाखिले पर रोक लगा दी गई है। देखिए पटना वीमेंस कॉलेज में क्या है कि बीएड कोर्स में अल्पसंख्यक क्रिश्चियन छात्रों के लिए पचास सीटें आरक्षित हैं, पर ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय की ओर से यहाँ पर क्रिश्चियन छात्रों की जगह अल्पसंख्यक मुस्लिम छात्राओं की सूची भेज दी गई है, जिससे कि अब यहाँ पे दाखिला भी रोकना पड़ गया है। और यहाँ पे है अब जब ये होगा तो अब यहाँ पे देखिए, और जब वो मुस्लिम छात्राएं, अल्पसंख्यक मुस्लिम छात्राएं आ रही तो उन्हें काफ़ी समझाना पड़ रहा है कि क्या प्रॉब्लम है, क्या एलएमएनयू ने गलती की है जिसके कारण आप लोगों को बहुत सारा दिक्कत हो रहा है। तो यहाँ बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रहा है कॉलेजों में, क्योंकि इसमें से क्या होगा और ऐसे कारण यहाँ पे सौ सीटों में मात्र पंद्रह से बीस छात्रों का ही दाखिला हो पाया है। यहाँ पे याद रखिए कि इसमें क्रिश्चियन अल्पसंख्यक छात्रों की पचास सीटें यहाँ पे आरक्षित हैं और पचास सीटें पे जनरल लोग एडमिशन ले सकते हैं। अब आइए यहाँ पे पटना वीमेंस कॉलेज की सूची जो है वेबसाइट पर डाली ही नहीं गई। काउंसलिंग के शुरुआती दिनों में पटना वीमेंस कॉलेज की सूची विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर डाल ही नहीं गई थी, जिसकी वजह से छात्राएं जिन्हें पटना वीमेंस कॉलेज में नामांकन लेना था वह कॉलेज चयन ही नहीं कर पा रही थी। इसकी शिकायत जब नोडल प्रभारी से की गई तो इसमें सुधार किया गया। ये भी था जब मैंने एक वीडियो डाला था तो उसमें आपने बताया कि सर पटना वीमेंस कॉलेज का तो यहाँ पे पटना में जो है उसमें यहाँ पे कॉलेज में आ ही नहीं रहा था। तो यही देखिए, यही सब गड़बड़ी करके ये सबको नुकसान पहुँचाया गया। और वहाँ पे क्या हुआ कि उस समय फिर हुआ नहीं, फिर बाद में बहुत बाद के बाद बहुत सारे लोग अपना पेमेंट कर चुके थे, तो वो सब दिक्कत यहाँ पे हो रहा है, ठीक है।
और यहाँ पे यहाँ पे कहा गया है कि विश्वविद्यालय की ओर से बीएड में नामांकन के लिए आरक्षण नियम का पालन किया गया है। पटना वीमेंस कॉलेज की शिकायत मिली है। दूसरी मेधा सूची में अल्पसंख्यक क्रिश्चियन छात्रों की सूची कॉलेज को उपलब्ध करा दी जाएगी। दूसरी मेधा सूची में अब मतलब करवाया जाएगा, यानी कि पहली सूची में जिनका अलॉट है अल्पसंख्यक मुस्लिम लोग आ गए हैं तो उन लोगों को अब एडमिशन नहीं देगा, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारा प्रॉब्लम है, ये देखना पड़ेगा कि कैसे सुधार किया जा रहा है इसमें। और यहाँ पे देखिए बीएड में नामांकन में की जा रही है गड़बड़ी को लेकर के छात्र संगठनों में आक्रोश है। पटना विश्वविद्यालय के अध्यक्ष मनीष यादव ने कहा कि अगर छात्रों को स्विच ओवर का मौका नहीं दिया गया तो आंदोलन होगा। छात्र जाप के प्रदेश अध्यक्ष रोशन कुमार ने इसमें सुधार की मांग की है। पटना बीवी के विद्यार्थी परिषद के विश्वविद्यालय संयोजक शशि कुमार ने कहा है कि अगर जल्द इसमें सुधार नहीं किया गया तो एक बहुत बड़ा आंदोलन ये होगा। तो यहाँ पे बहुत सारे प्रॉब्लम है, और भी मैं प्रॉब्लम दिखा देता हूँ। तुर्की वाला में जो था, जो प्रॉब्लम था, उसको कहा गया है कि 24 घंटे के अंदर मिथिला बीबी ने जिस छात्रा का रोस्टर में गड़बड़ी हुई थी उसे दुरुस्त कर दिया गया है। ये मिथिला एल एम एन यू की तरफ से ये कहा गया है, तो दुरुस्त कर दिया गया है। उसके बाद फिर मान लीजिए कि फिर एक दो लोग और आ जाएंगे एडमिशन करवाने, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है ये एक लोग का तो है नहीं, तो बहुत सारे प्रॉब्लम, ठीक है, एक का पता चला फिर और ना जाने कितने लोग का पता चलेगा। अगर उनका न्यूज़ में नहीं आया या खबर उनका नहीं हुआ, उनका रिपोर्ट नहीं हुआ, तो फिर वो एडमिशन ले लेंगे और फिर बहुत दिक्कत होगा अदर जो जेन्युइन छात्र है उनके लिए। अब देखिए यहाँ पे जो है, यहाँ पे देखिए बीएड कॉलेज बदलने का जो विकल्प न होने के कारण बहुत सारे छात्र जो है परेशान हैं, क्योंकि उनका मेरिट में आने के बावजूद क्या है कि दूसरे कैटेगरी वाले को दूसरे कैटेगरी में भेज करके एडमिशन करवा दिया गया है, लिस्ट दे दिया गया है। इससे क्या हुआ कि वो निकल गया, उनको दूसरा और तीसरा जो है वो दे दिया गया है जो उनका प्रेफरेंस था। अब वो उसमें एडमिशन लेना नहीं चाहते हैं, तो अब लेना नहीं चाहते हैं तो उनके लिए कहा गया कि अगर आप नहीं लीजिएगा तो फिर आपको सेकेंड काउंसलिंग में मौका नहीं दिया जाएगा, किसी भी काउंसलिंग में आपको बैठने नहीं दिया जाएगा। तब उनके लिए अलग प्रॉब्लम की बात है। अब आइए मगध यूनिवर्सिटी जो सीईटी का है उसका एक अलग खेला चल रहा है। यहाँ पे देखिए अध्यापक शिक्षा महाविद्यालय गया का जो गवर्नमेंट कॉलेज है सीईटी गया, वहाँ पे एक अलग है, वहाँ पे अलग पैसे का लूट मचा हुआ। अब यहाँ पे देखिए कहाँ पे लूट, इससे पहले इसका जो मैं एक वीडियो बना दिया था, अब इसमें क्या करना है आपको वो भी मैं बताऊंगा, ठीक है। अब देखिए गया कॉलेज में जो है बारह आठ से छब्बीस आठ तक यहाँ पे एडमिशन के लिए बोला गया है कि एडमिशन ले सकते हैं। इसमें से मान लीजिए तीन चार दिन छुट्टी ही रहता है, ठीक है। तो अब इसमें सोचिए इसमें दो या तीन लोग का एडमिशन हुआ होगा तो नहीं कर सकते हैं, इसमें बहुत कम एडमिशन हो रहा है क्योंकि बार बार इसमें क्या है कि छात्रों को दौड़ाया जा रहा है, ठीक है। जो सी ई टी गया है गवर्नमेंट कॉलेज सी टी ई गया, उसमें बहुत दौड़ाया जा रहा है। और क्यों दौड़ाया जा रहा है, यहाँ पे देखिए एक तुगलकी फरमान आया है, यहाँ पे तुगलकी फरमान है। अगर आप लोग बताइएगा कमेंट करके जो भी इसमें इनका अलॉट हुआ है वो अगर गए होंगे कॉलेज तो वो बताइए कि अब तक कितने बार उन्हें दौड़ाया जा चुका है। और जो मैं अभी बताने वाला हूँ क्या बताइएगा कि वो आपके साथ हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सोलह नंबर में बोल रहा है कि प्रथम वर्ष में नामांकन का शुल्क सामान्य पिछड़ा अति पिछड़ा कोटि के अभ्यर्थियों को अट्ठारह हजार पाँच सौ ठीक है, अट्ठारह हज़ार पाँच सौ एवं अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति दिव्यांग के अभ्यर्थी को दस हज़ार नौ सौ रुपये मात्र का बैंक ड्राफ्ट जो प्रिंसिपल सी टी ई गया के नाम से पंजाब नेशनल बैंक धामी टोला गया शाखा पर देय होगा। यह शुल्क नामांकन शुल्क एवं आवास शुल्क सहित है। यहीं पे यहाँ पे क्या किया है कि देखिए यह शुल्क जो है नामांकन शुल्क एवं आवास शुल्क सहित है, यानी कि हॉस्टल के साथ ये आपको लगेगा। अब मान लो कि मेरा घर अगर गया में है और अगर मैं हॉस्टल नहीं लेना चाह रहा हूँ तो मुझे कम पैसा देना चाहिए, लेकिन यहाँ पे तुगलकी फरमान अगर आप लोग के साथ कर दिया गया है तो ये देखिए सबसे मांगा जा रहा है। जो हॉस्टल में रहेंगे उनसे भी, जो हॉस्टल में नहीं रहना चाहते हैं उनसे भी अठारह हज़ार पाँच सौ का बैंक ड्राफ्ट मांगा जा रहा है। अगर और जबकि जबकि यहाँ पे नोटिस में कहीं पे भी नहीं है, लीगल कहीं पे भी नहीं है कि अगर आप हॉस्टल नहीं लीजिएगा तो आपको अठारह हज़ार ही देना है, ठीक है, अठारह हज़ार पाँच सौ भी देना है, ठीक है। तो ये जो है ये मनमाना किया जा रहा है। अगर मुझे हॉस्टल नहीं लेना है तो मुझे जो गवर्नमेंट का फीस है, जो नामांकन शुल्क है, केवल मैं वो दूंगा, हॉस्टल का फीस मैं नहीं दूंगा। लेकिन यहाँ पे कॉलेज की तरफ से ज़बरदस्ती किया जा रहा है और अगर लिखित आदेश जो है वो मांगने पे वहाँ पे भगा दिया जा रहा है कि आपका अगर ऐसा लिखित आदेश है कि दोनों लोगों को देना है, जो हॉस्टल लेना चाहते हैं उन लोगों को भी इतना ही पैसा देना है और जो हॉस्टल नहीं लेना चाहते उन लोगों को भी इतना ही पैसा देना चाहता है, इसका अगर कोई नोटिस है तो आप दिखाएँ, लेकिन नहीं दिखाया जा रहा है। अगर ऐसा कर रहा है आप लोग के पास तो आप लोग संबंधित वहाँ जिला का जो डीएम है वहाँ पे बता सकते हैं कि इस तरह के गैरकानूनी काम इस कॉलेज में किया जा रहा है। अगर इस तरह से किया जा रहा है, इस तरह से आप लोग के साथ वाकई हो रहा है, क्योंकि दो तीन लोग मुझे बता चुके हैं, मैं पर्सनली भी जा कर के पता कर लिया हूँ कि यहाँ पे ऐसा किया जा रहा है। तो अगर किया जा रहा है तो आप लोग डीएम के पास एक जा कर के लिखित आवेदन दे दें, कुछ लोग ग्रुप बनाएं और आप लोग जा कर के आवेदन दे दें और एल एम यू को भी आप लोग कंप्लेन कर दें, ठीक है। अगर कुछ भी नहीं हो रहा है तब आपको फिर पुलिस को बुलवाना पड़ेगा वहाँ पे कि आप देखिए यहाँ पे गैरकानूनी काम किया जा रहा है, तभी आप लोग को यहाँ पे नामांकन दिया जाएगा, अदरवाइज आप लोग को यहाँ पे बहुत ज़्यादा परेशान किया जा रहा है, ठीक है। ये चीज़ हो गया। और वहीं कुछ कॉलेज ऐसे हैं जहाँ पे बहुत आसानी से, यहाँ पे देखिए कितने करीब बीस लिस्ट यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। और जबकि यहाँ पे देखिए यहाँ पे एल एम यू के द्वारा से आप लोग को माइग्रेशन अभी नहीं मांगा जा रहा। माइग्रेशन जो है वो रजिस्ट्रेशन के टाइम में, एडमिशन के टाइम में उसका जरूरत नहीं पड़ता है, माइग्रेशन का जरूरत पड़ता है आपको रजिस्ट्रेशन के समय में। जबकि यहाँ पे शुरुआत में ही आपको माइग्रेशन मांग करके परेशान किया जा रहा है कि आप लोग को माइग्रेशन अभी ही देना पड़ेगा एडमिशन के टाइम में ही, ठीक है। तो यहाँ पे अब वहीं पे देखिए दूसरे कॉलेज में देखें तो वुमेन्स ट्रेनिंग कॉलेज में आइए। देखिए वुमेन्स ट्रेनिंग कॉलेज में एकदम सिंपल सिंपल है इसका। देखिए अब इसमें भी तो आप कह सकते हैं कि हॉस्टल है, लेकिन यहाँ पे देखिए यहाँ पे कितने अच्छे से अरेंज करवाया जा रहा है, आप लोग खुद देख सकते हैं। यहाँ पे है कि यहाँ पे कहा गया कि अनुशंसित मिलान का सभी प्रमाण पत्रों की मूल प्रति के साथ निर्धारित तिथि सत्रह आठ से बाईस आठ तक समय ग्यारह अनिवार्य रूप से उपस्थित हो। यहाँ पे बाईस आठ तक ही डेट दिया गया है, जबकि एल एम यू के द्वारा से छब्बीस तारीख तक का डेट दिया गया था। लेकिन यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आप लोग को यहाँ पे जब देखिएगा तो यहाँ पे देखिए अभी जो आपका है वो यहाँ पे सीएलसी मांगा गया है, लेकिन माइग्रेशन इसमें कहीं पे भी नहीं है, ठीक है। माइग्रेशन इसमें आपको नहीं मांगा जा रहा है। और यहाँ पे देखिए मात्र केवल सोलह का ही लिस्ट दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे तो डॉक्यूमेंट्स में बहुत अच्छे से लिस्ट दिया गया है, जिसकी ज़रूरत है उसी से मांगा गया है। अब यहाँ पे आप लोग को अगर दिख रहा होगा तो देखिए यहाँ पे भी मांगा जा रहा है demand draft in favour of principal women's training college rupees बारह हज़ार फॉर अनरिजर्व बी सी टू और ई बी सी। देखिए यहीं पे कि आपको मैंने बताया बी सी टू और ई बी सी अलग अलग है, ठीक है। बी सी टू और ई बी सी जो है वो बी सी वन में आता है। तो यहाँ पे देखिए बारह हज़ार ही मांगा जा रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पे अभी हॉस्टल का अगर जिनको लेना होगा तो फिर उनको हॉस्टल का फीस का अलग से देना पड़ेगा, जिनको नहीं देना पड़ेगा, जो नहीं लेना चाहते हैं हॉस्टल का उनको केवल बारह हज़ार रुपया देना पड़ेगा। तो ये देख रहे हैं कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज में कितना असर पड़ रहा है। एक कॉलेज जो है जो सिंपली आपको बारह हज़ार बता दिया है, ज़्यादा आपको प्रॉब्लम नहीं किया गया। अगर आप हॉस्टल लेना चाहते हैं तो लीजिए, उसके लिए फिर अलग आपको शायद पैसा देना पड़ेगा। इसमें हॉस्टल का भी तो नहीं कहा गया है, केवल आपको कहा गया है कि बारह हज़ार रुपये का डिमांड ड्राफ्ट बनवा कर लेते आइएगा। तो यहाँ पे ये चीज़ आप लोग को बताया गया है। तो मैं कंपेयर करके बता रहा हूँ कि देखिए किस किस कॉलेज में, सरकारी कॉलेज में कैसे लूटा जा रहा है, और प्राइवेट के तो अलग ही वहाँ पे अलग ही धुन है। और प्राइवेट कॉलेज का जो है उसमें क्या किया जा रहा है कि आप लोग को तुरंत कभी मतलब ऑन स्पॉट कभी पचहत्तर हज़ार रुपया मांगा जा रहा है। वहाँ पे तो और भी जैसे डेढ़ लाख सरकार ने प्राइवेट में फिक्स कर दिया है, ठीक है, डेढ़ लाख। उसके बाद क्या कर रहा है कि ये डेढ़ लाख को और बढ़ा करके दो बीस तक ले जा रहा है, ठीक है, दो, दो लाख रुपया बीस हज़ार तक कर दे रहा है। और वहाँ पे और भी मनमाने तरीके से लूटा जा रहा है। एडमिशन के बाद भी आप लोग को बोला जा रहा है कि ठीक है एडमिशन में इतना, लेकिन बाद में फिर आपको टॉर्चर करके डरा धमका करके और फिर पैसा ऐठा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि ये जो लूट मचा हुआ है, आखिर ये लूट कैसे, ये एक संस्थागत लूट है। ऐसा नहीं है कि इसमें कोई एक पर्सन मतलब इन्वॉल्व है, इसमें सभी लोग इन्वॉल्व हैं नीचे से लेके ऊपर तक, तभी ये इतना बड़ा स्कैम इसमें हो रहा है, ठीक है। अदरवाइज अगर कोई भी एक ईमानदार सिस्टम रहता तो इतना मतलब स्कैम जो था ये नहीं हो पाता। और आप लोग देख रहे होंगे कि ये आज तक कभी भी किसी पढ़ाई में इतना जो था एडमिशन लेना प्रॉब्लम नहीं था, ठीक है, वो भी छात्र जीवन में। नौकरी के वगैरह में डॉक्यूमेंट्स वगैरह में बहुत टाइट चेक करता है, लेकिन यहाँ पे जो है ये अभी से आपको इतना परेशान कर रहा है, तीन चार दिन आपको दौड़ा रहा है, टाइम भी कम दे रहा है, हर डॉक्यूमेंट्स होने के बावजूद कुछ ना कुछ फॉल्ट कर दे रहा है। और कुछ कुछ जैसे मगध कॉलेज में जाइएगा, सी सिटी गया में जाइएगा तो पहला दिन बोलेगा कि ये लेते आओ, फिर दूसरा दिन जाइएगा तो फिर बताएगा कि ये भी चाहिए, तो अब दूसरे दिन फिर दौड़िए। तो इस तरह से करके दौड़ाया जा रहा है, परेशान किया जा रहा है। तो आखिर क्यों परेशान किया जा रहा है, कभी आपने सोचा है? परेशान बस केवल वो किया जा रहा है कि स्पॉट राउंड में जिनका सेटिंग होगा सीट खाली रख करके उनको एडमिशन देना है।
तो अगर आप लोगों ने कंप्लेन करना है तो देखिए एल को कैसे कंप्लेन कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए एल को आप लोग को जो भी आ, मतलब आप लोग को जो भी परेशानी किया जा रहा है कॉल कीजिएगा तो कॉल कर सकते हैं, ये तीन नंबर है, ठीक है। उसके बाद आप लोग को मेल ज़रूर कर दीजिए। मेल में एक लिखित एप्लीकेशन लिखिए जिसमें आप अपना रोल नंबर वगैरह और एक एडमिट कार्ड भी अटैच कर दीजिएगा अपना, और जो अलॉटमेंट लेटर है उसको भी अटैच कर दीजिएगा। और यहाँ पे से आपको किस किस कॉलेज में जो जो कॉलेज आपको परेशान कर रहा है इलीगली, हाँ सबसे पहले ये देखिएगा कि ध्यान रखिएगा कि परेशान किस मैटर पर कर रहा है। मान लीजिए कि आपके पास सीएलसी नहीं है और आप बोल रहे हैं एडमिशन देना नहीं दे रहा है, तो वो आपको वैलिड रीज़न नहीं होगा, ठीक है। जैसे मैंने मगध कॉलेज का जो एक मगध यूनिवर्सिटी का जो सिटी गया था उसका मैंने बताया कि वहाँ पे ज़बरदस्ती मांगा जा रहा, तो छात्र लोग इस पर बहुत सारे कंप्लेन कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं उनको, और लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रहा। तो एक अच्छा उपाय मैं ये बताएँ कि आप लोग कुछ ग्रुप बना करके डीएम को जा करके एक आवेदन दीजिए, आपका मांग जरूर, आपका डिमांड जो है वो ज़रूर पूरा होगा और जो आप लोग को जो टॉर्चर किया जा रहा है वो कम होगा। तो यहाँ पे जब तक आप लोग कंप्लेन नहीं कीजिएगा तब तक कुछ नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पे आप लोग ईमेल कर दीजिए आवेदन दे करके, और अगर ज़्यादा आप लोग को लगे कि ये तो खुलेआम मतलब प्रॉब्लम कर रहा है, जानबूझकर इलीगल काम कर रहा है कॉलेज एडमिशन के लिए, तब आप जाकर के संबंधित ज़िले से डीएम से या फिर शिक्षा पदाधिकारी से मिल करके ये बात बताएँ। तो ये चीज़ था, ये वीडियो बनाना था, आप लोग को समझाना था कि क्या चल रहा है अभी बिहार में, और आगे आने वाले समय में और भी ज़्यादा सिचुएशन ख़राब हो सकते हैं क्योंकि इन लोगों को खुला छूट मिल चुका है और कोई कार्रवाई न होने की वजह से ये धांधली चलता रहेगा। तो देखना है कि आप लोग कैसे अपना एकजुट होकर के आप अपना समाधान निकालते हैं, और कुछ ना कुछ आप लोगों को कंप्लेन करना पड़ेगा ग्रुप बनाकर, तभी ये चीज़ रुकने वाली है, अन्यथा ये सब चीज़ जल्दी नहीं रुकेगी। तो इस वीडियो को हम यही समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं कि ये आपको सलाह अच्छा लगा होगा। तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।